इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल न करें, इससे आपकी स्थिती जल्दी ठीक नहीं होगी और इससे केवल साइड इफेक्ट बढ़ सकते हैं. . डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी से अधिक समय तक दवा का इस्तेमाल न करें, और अगर इलाज के दो से चार सप्ताह के बाद भी आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है, तो डॉक्टर को बताएं, अगर आपको एथलीट फुट की बीमारी है, तो अपने मोजे या टाइट्स को अच्छी तरह धोएं, और अगर संभव हो तो अपने जूते को रोजाना बदलें, इस दवा के सबसे सामाने साइड इफेक्ट में उप्योग वाली जगह पर रियेक्शन जैसे जलन, परेशानी, खुजली, लाल होना, त्वचा में छाले पढ़ना, या फ अगर ऐसा होता है, तो अपातकालीन सहायता प्राप्त करें, आखों के संपर्क में ना आने दें, सीधे आखों में चले जाने पर, अपनी आखों को पानी से धोले, और मेडिकल सहायता तुरंद प्राप्त करें, ऐसी संभावना नहीं है, कि मूह या इंजेक्शन से ली जा किया है, जिसमें स्टेरोई था, या अगर आपको किसी अन्य एंटीफंगल दवा से अलजी हुई थी, तो अपने डॉक्टर को यह बात बताएं, गर भवती या स्तनपान करवा रही महिलाओं के लिए, यह क्रीम का इस्तेमाल केवल तब किया जाना चाहिए, जब इसकी सप आश्ट रूप से जरूरत हो, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद